वेलकम बैग गाइस टावर यूट्यूब चैनल डिजिटल तयारी मेरा नामे चितन पारिक आरस अगरवाल के इंगलिस वाले बूक अपन स्वाल कर रहा है कंपाउंड इंट्रेस्ट वाला टॉपिक चल रहा है अगर इसी रेट पर तीन सालों के लिए इंवेस्ट किया जाए तो वो तीन सालों के बाद कंपाउंड इंट्रेस्ट पर चितना बन जाएगा तो सबसे पहले यहां पर रेट ओफ इंट्रेस्ट की जरुरत पड़ेगी हमें क्या हो रहा है किृध चार हजार रुपए की रासी है वह चार हजार पी और यहां पर इंट्रेस्ट किता हो करें और ़िए एक बार के लिये तो जीलों से जीलों तर यो चला गया यहांकर कितना मिल रहा अमाउंट किता होगा यह आपनको फाइंड करना है इस सवाल के अंदर तो 8% को fraction में अगर वापिस अपन चेंज कर देते हैं तो यह किता हो जाएगा देखू टू बाइटी सेवन मैंने इसको फ्रेक्शन में चेंज के लिए किता होगे 2 by 25 और इसको अपन क्या लिखते है 25 के उपर अगर 2 का इंट्रेस्ट है इसका मदब किता होगे 27 अगेन वो क्या होगा 25 to 27 एन अगेन 25 to 27 देखो यहां तक पुरी तरीके से ठीक है पुछ भी नहीं किया है जो rate थी अपने पास उसको मैंने fraction के अंदर ल्ख़ा है fraction के अंदर लिखने के बार यहां पे अपने पास तीन lang है तो मैंने उसको तीन वार लिख लिए अगर दो वार लिख लुए अगर 25 का जो क्यूब होता है वो आपको याद होगा 15 625 है प्लियर है मैं आपको बताया भी था कि आपको कम से कम 30 तक क्यूब याद होने चाहिए और उसके आगे के कुछ specific numbers होता है उनके cubes जो आपको निकालना आना चाहिए ठीक है 27 का जो क्यूब होता है यह भी आपको याद होगा 19 613 किता होता है 19 613 अब सवाल में क्या पूछा है कि amount कितना होगा यह जो 15,625 रुपय है यह 15,625 नहीं है एक्चुल में यह किता है 4000 है ठीक है तो यह किता होगा तो simple है यहां से सबस्क्राइब एक unit की value निकालेंगे 4000 बट्टा 15,625 और into में क्या कर देंगे 19 613 clear है इस चीज को solve करना है और जो answer है वो open को tick लगाना है 5 से देखो काड़ देता है उपर किता आ रहा है 800 आ रहा है उसके बाद further जब मैं इसको 5 से काड़ता हूँ यहां पर मुझे मिल रहा है 6, 2 and 5 यहां पर जब मैं 5 से काड़ता हूँ यहां पर मुझे मिल रहा है 1, 6 and 0 again 5 से जब मैं इसको काड़ता हूँ यहां पर मिल रहा है मुझे 125 और यहां पर मिल रहा है तीन और दू 32 यहां तक clear है उसके बाद इसको आगे और solve करते हैं देखो इसको मैं जब 125 से काड़ता हूँ 19 623 से तो देखो एक बार में तो 125 तक पूरा-पूरा जा रहा है ठीक है उसके बाद 71 बचरा है वो 71 मैं अगर इसके पास बेशता हूँ पीछे किता हो गया अपने पास 718 हो गया 718 के अंदर जब अपन 125 का डिवाइड लगाते हैं तो पांच बार तक पूरा-पूरा जा रहा है 625 तक उसके बाद अगर देखें आगे तो कहीं न कहीं वो exit कर रहा है यानि 5 वार तक तो पूरा-पूरा जा रहा है किता 625 तक चला पीछे किता रहे देखो पीछे रहे 75 और 18 75 और अपने पास किते हो जाएंगे 83 और 93 यहां पर किता मिल रहा है मुझे 3933 933 के अंदर जब मैं फर्दर डिवाइड लगाता हूं तो देखो यहां पे लगबग साथ के अरौंड यहां पर पूरा-पूरा डिवाइड जा रहा ह अपने पास देखो 125 करते हैं लगबग किता रहा है 700 और सौरी किता होगा पांच साथ आठ आठ सो पचतर हो रहा देखो इससे जदा जाने पर एकजीट कर जाएगा तो 25 और 33 पीछे रिमेंडर बच रहा है पीछे आठ एंड पांच अठावन आ रहा है पीछे ठीक है अगें देखो जीरो लगा देते हैं इस बार यहां पर इसके अंदर जब फर्दर डिवाइड लगाते हैं वहला अपन इसको यहीं पर चोड़ देते हैं आगे पॉइंट अब ऐसे भी अपन को यहां पर पूछा है तू दा नियरेस रूपीज यहां पर लगबग वेल्यू अब क्या करना है इस चीज को 32 से मल्टिप्लाइब करना और अपना अपन को टिक लगाना है सबसे पहले मैं 8 से कर लेता हूं फिर 4 से कर लूँगा 8 इंटू 4 32 हो गया यहां पर 3 56 और 3 किता हो गया 59 और 40 और 5 किता हो गया 45 और 8 और 4 किता हो गया 12 इसके अंदर फर्दर 4 से पुना कर देता है किता हो गया 8 और यह हो जाएगा 36 तीन 20 और 3 किता हो गया 23 और 8 और 2 किता हो गया 10 यहां पर चलाएगे एक 4 और 1 किता हो गया 5 यानि 5036 के अराउंड इसके कुछ वैल्यू है 5036 के लगबग जो है यह वैल्यू अपने पास आ रही है option B जो इसका actual answer हो गया क्लियर है कल्कुलेटिव सवाल है कल्कुलेशन का ही आपको ध्यान रखना है ठीक है चलते हैं next सवाल के तरह next सवाल क्या कह रहा है an amount of 10,000 rupees becomes 14,641 in 2 years if the interest is compounded half yearly what is the rate of compound interest per annum आपको rate of interest पूछी गई है ठीक है 10,000 के जो amount है यह जो 10,000 का जो amount है वो finally 2 साल के बाद कितना बन चुका है इत्ता बन चुका है 14,641 रुपा ठीक है time period अपन को 2 साल दे रखा है लेकिन इसाथ में एक चीज़ और दे रखी है half yearly half yearly का मतलब क्या है कि interest जो है हर 6 साल के बाद compounded है ठीक है हर 6 महीनों के बाद compounded है दो सालों के अंदर 6 महीनों को कितने pairs बनते है देखो total 4 pairs बनते है इसका मतलब process किती बार चलने वाली है चार बार चलने वाली है process क्या होता है वो अपन previous parts के अंदर देख चुके है ठीक है process जो है चार बार चलने वाली है अब यहां से आपको थोड़ा idea मिल रहा है कि 10,000 है 121 का जो square root होता है वो कितना होता है देखो 11 होता है यानि इस चीज़ को मैं ऐसे लिख सकता हूं 11 11 11 और 11 क्योंकि 11 को चार बार multiply करने पर यह चीज़ मिल जाती है यानि यह से मैं कह सकता हूं कि rate of interest किती है वन एक रुपय का तो interest आ रहा है किसके उपर आ रहा है 10 के उपर य 12 मैंनों के लिए rate of interest किती हो जाएगी 20% हो जाएगी क्योंकि 20% जो होती है हाँ फेरली जब पूछा जाता है तो आप उसको आदा करके सवाल को solve करते हैं तो इस question का जो actual answer है वो कितना होगा 20% होगा option D जो है इसका actual answer होगा clear है चलता है next question क्या कह रहा है in how many years will a sum of rupees 800 at 10% per annum compounded semi annually become 926.10 क्या हो रहा है 800 रुपय का amount है अपने पास वो 926.10 बन रहा है कितने सालों में वो उपन को पूछा है rate of interest दे रहे के 10% per annum है लेकिन सवाल कहा रहा है compounded हां फेरली इसलिए अपन यूज क्या करेंगे 5% करेंगे रटना नहीं है कि हां फेरली है तो rate का आदा कर दिया आदा क्यों कर दिया यह पता होना चाहिए ठीक है क्यों कर देता है क्योंकि पर annum के लिए 12 महीनों के लिए आप 10% लगा रहा हो 22 21 अब यहां पर एक थोड़ा से idea अपने को मिल सकता है देखो अगर मैं दौनों जगे 10 से multiply करा दो तो यहां पर 0 आ जाएगा और यह जो point हो यहां से तो हट जाएगा यह point इस तरफ आ जाएगा आई बाच होन ठीक है और point के बाद 0 है तो इस 0 का तो कोई roll ही नहीं अपने यहां से देखो अपन को थोड़ा idea मिली गया है कि 20 से 20 किति वार होगा यह तीन वार होगा क्योंकि 20 इंटू 20 इंटू 20 आठ जार हो जाता है और यहां पर 21 इंटू 20 किता हो जाएगा तीन वार जो आपस में तो 9261 क्यूब होता है 21 का ठीक है यह तक यहां से अपन कह सकते ह है कि प्रोसेश जाए तीन वार चल रही है एक दो और तीन एक प्रोसेश 6 महीने क्योंकि सेमी अनुमली है 6 महीने 6 महीने और 6 महीने टूटल कितना टाइम हो गया एक साल और 6 महीने डैड वर्स आई बात समझ में option B जो है इस question का करेक्टान चलो जाएगा चलते हैं next question की तर इंट्रेस्ट ऑन सम्ट टू यह एट 12.5 पर सेंट पर एनम इज 510 रूपीज दे सिंपल इंट्रेस्ट ऑन पर सेंट पर सेंट इड़ेट गरना है सब कुछ डेटा सेम है देखो साड़े बारा पर सेंट को एक बटा हाथ लिख सेकते हो और इसको आप क्या लिखोंकि 8 से 9 और 8 से 9, टाइम दो वार है, दो साल है इसलिए मैं दो वार लिखूंगा यह कित्ता हो जाएगा देखो 64 और यह कित्ता हो जाएगा 81 यहां तक क्लियर है इन दोना का difference जाए किता आ रहा है देखो 16 और 1 कितना आ रहा है 17 यह जो 17 है वो 17 नहीं एक्चुल में किता है 510 से किता है 510 किया किया अपने 30 times किया तो इसको भी मैं क्या कर दूँगा 30 times कर दूँगा ठीक है यानि अपना principle किता हो गया 64 into 30 यह अपना principle है सवाल कहा रहा है रेट ऑफ इंट्रेस्ट सेम है यानि वही है वन बाई एक है ठीक है इसके अलावा टाइम पीरिएड टू यह से सेम टाइम पीरिड आता आपको पूछा है question के अंदर simple interest किता होगा तो बस इस चीज़ को solve करना है और answer टिक लगाना है किता आगे देखो यहां पर आठ इंटू 3 choice choice इंटू 2 किता हो गए है तो कोई problem भी नहीं है इसमें तो 10-11 लिख सकते हैं डायरेक्ली किता हो जाएगा देखो हंट्रेट से 121 हंट्रेट से 121 यहां तक क्लियर difference किता आ रहा है 21 का लेकिन यह जो compound interest actual में किता है 525 किता है 525 किस से multiply किया देखो दो बार 42 तक फिर 10 आगे चला गया पांच बार 25 से अपने multiply किया तो इसको मैं क्या कर लूँगा 25 से multiply कर लूँगा कितना मिल लाएगा मुझे पच्चिस सो रुपए यह क्या है पच्चिस सो रुपए अपना principle है अब आगे क्या कह रहा है सवाल the simple interest on the same sum यानि वह 25 सो रुपए के उपर ही आपको simple interest find करना है for the double time time period double है पहले दो वर्स था इस बार 4 वर्स है half the rate percent per annum पहले 10% rate थी इस बार 5% rate है 5% को मैं directly ही लिख रहा हूँ 1 by 20 इस चीज को solve करना है देखो काट दिया 5 वर में और 5 से इसको काट दे किता आ गया 500 तो अपना answer क्या हो गया option B 500 रुपीज जो है इस question का correct answer प्लियर है I hope सारे के सारे सवाल आपको अच्छे समझ में आ रहे हैं हर एक सवाल आप खुद अपने हातर से solve कर रहे हैं कोई भी question अगर बीच में skip होता है at 8% per annum is half the compound interest on 4000 रुपीज for two years at 10% per annum the sum placed at simple interest is simple interest पर आपने कितना रुपिया लगाया वो आपको find करना है ठीक है सवाल कह रहा है कि 4000 रुपय को दो सालों के लिए 10% के इसाफ़ाप compound interest पर लगाते हो तो जो भी आपको interest मिलेगा उसका आदा है simple interest अगर simple interest मिल जाएगा time पड़िये rate बड़िये तो amount पी निकल जाएगा तो अपन डिरेक्ली शुरू करता है 10% है तो इसको क्या लिखेंगे 10 से 11 और फिर से क्या लिख देंगे 10 से 11 अभी बात समझ में किता हो जाएगा 100 से 121 यह 100 नहीं इक्षुल में किता है देखो 4000 यहां पर जो इक्किस आ रहा है वह भी एक्किस नहीं होगा किता होगा देखो 40 टाइम किता हो जाएगा 40 टाइम किता हो जाएका multiply कर लेता है यह हो गया 84 840 रूपए किता 840 840 का अदा किता होगा 420 हो जाएगा किता हो जाएगा 420 यह 420 अपना simple interest है किसी particular principle के उपर 8% rate of interest के हिसाब से 3 चालों के लिए बस इसको solve करके principle जाए अपनको find गरना है ठीक है इसको solve करते हैं किता आ रहा है 140 ठीक है और अगे इसको जब और सॉल कर लेते हैं देखो चार से काट लेता हूं दूबार में चार से काट लिए तीन और पांच वार ठीक है इसको और काट लेते हैं 50 तो पी की वेल्यू किता आ रही है there is 60 पर सेंट इस in an amount in six years at simple interest क्या हो रहा है कि 60 पर सेंट इनक्रीज हो रहा है 6 सालों में 6 सालों में 60 ये इन इस साल में कितना इंक्रीज हो रहा है साल है 10% 10-11 10-11 10-11 किती वार लिखेंगे तीन वार लिखेंगे इसको क्या लिखेंगे 1000 और इसको क्या लिखेंगे 1331 11 क्यूब यह जो है कितना है एक्टूल में 12000 क्या कि आपने 12 से मल्टिप्लाइब किया तो इनका जो डिफरेंस है वही अपना इसको मैं क्या कर दूंगा 12 से मल्टिप्लाइब कर दूंगा तो अपना आंस्वर मिल जाएगा देको 12 से मल्टिप्लाइब करता है यहां पर चला गया 36 क्या चला गया तीन और 36 और तीन कितने हो गए 39 यहीं तीन हजार नौसो बहातर रुपए ऑप्शन सी जो है इसका आंस्वर हो जाएगा क्लियर नेक्स्ट के दरफ चलते हैं नेक्स्ट क्या कह रहा है The compound interest earned by Sachin on certain amount at the end of 2 years at the rate of 8% per annum was 1414.40 What was the total amount that Sachin got back at the end of 2 years in the form of principal plus interest क्लियर है Question क्या कह रहा है आपको एक वर हिंदी में भी समझा देता है Question यह कह रहा है कि Sachin ने जो compound interest कमा या किसी particular रुपयों के उपर वो कह रहा है at the end of 2 years 8% के rate के हिसाब से इतना है मुलब 2 सालों का compound interest आपको given है तो यह सवाल कह रहा है कि 2 सालों के बाद जो amount है Principal plus interest जो amount है वो कितना है यह आपको find करना है देखो 8% को fraction में अगर आप लिखना चाहो तो कितना लिखेंगा आप 2 by 25 क्या लिखेंगे 2 by 25 time period दे रखा है दो साल है इसका मतलब क्या होगा 25 to 27 again 25 to 27 देखो clear है यह तक इसको क्या लिखेंगे 625 और इसको क्या लिखेंगे 73729 इन दौनों का जो difference है वो कितना आ रहा है 104 इन दौनों का difference कितना आ रहा है 104 यह 104 actual में 104 नहीं है कितना है 1414.40 है तो यह 730 कितना होगा यह आपको find करना है मतलब आपको compound interest given है और amount कुछ यह कुछ भी नहीं यह बहुत ही simple सवाल है जैसा मैं आपको सुरू से कहता रहा हूँ compound interest के अंदर बहुत ही कम concepts है बस calculation जादा है तो इस सवाल के अंदर भी अपन देख सकते हैं concept बिल्कुल छोटा सा है लेकिन calculated सवाल है कैसे करते हूं 14-0-14-14-10-40 divide में क्या करदेंगे यह 104 और into में क्या कर देंगे 729 ठीक है ये tan चीज़ कर दी है अब इस चीज़ को solve कर देते हैं देखो 13 से जब मैं इसको काड़ता हूं 13 से काटा तो गत्ति वार में कट रहा है तेरा से जब देखो उपर वाले को काड़ता है वन एक वार में पोरा पूरा कट रहा है 13 से एक कहरी चला गी में बज़ा देखो दिवamped जाने रहा है यहां पे 0 आ जायेगा clear है अब आगे इसको और solve करना है आठ से जब मैं इसको कारता हूं एक वार में पूरा-पूरा कट रहा है दो आगे चला गया तीन वार में चौईस तक पूरा-पूरा चार आगे चला गया है छेहां लगबग कुछ है ठीक है अब इन नौनों को multiply करवाना है जो चीज मिलेगी कि अपने पास 117 तेरा इंटू दो किते हो गए 26 26 और 11 किते हो जाएंगे 37 यहां पर चला जाएगा केरी अपने पास ती यहां तक लिए रहा है था हूं ठीक है इसको सॉल करता हूं ठीक है इसको किया किता मिलेगा मुझे यह 2100 सित्याइज सी और डिवैड में किता है पांच जब मैंने इसको डिवैड किया तो चार वार में और फिर चार वार में 20 तक चला गए, एक आगे तीन वार में, फिर तीन आगे चला गया तो साथ वार में और पॉइंट चार वार में, यहीं 437.4 समतिंगे, यहीं 437.4 जो है, इसमें एड़ किर लेता हूँ यह किता हो जाएगा, 14, 8 और 3 किता हो गए, 8 और 3, 11 एक यहां पर चला गया, कैरी 9 और 9,914.4 9,914.4 ऑप्सन डी जो है, इस क्वेस्टन का करेक्टान पर जाएगा क्लियर है, यहां से आप इजीली देख सकते हो, कुछ भी नहीं है सवाल के अंदर बस कैलकुलेशन थोड़ी ज़्यादा है तो आपको इस चीजों का त्यान रखना है कैलकुलेशन के लिए मैं आपको फिर से बता दूँ आपको 30 तक टेबल्स याद होने चाहिए 30 तक हो सके तो क्यूब्स याद होने चाहिए, 25 तक है तो भी ठीक है, लेकिन 30 तक हो फिर भी अच्छा रहता है 31, 41 और 51 के directly cube आपको याद होने चाहिए, इसके अलावा squares तो आपको निकाला आने ही चाहिए कम से कम 150 तक के लिए इत्ता कर लेते हो, फिर जम के practice कर लेते हो तो गैल्कुलेटिव पार्ट जो है आपका clear हो जाए ठीक है, तो फिलाल इस वीडियो के अंदर इतना ही रखते हैं 33 number question तक आगे आने वाले parts के अंदर next वालों को solve करेंगे, thank you